अभय जब घर पहुँचा तो वो बहुत खुश था। उसके चेहरे पर बड़ी प्राउड सी फीलिंग थी, एकदम उस बच्चे की तरह जो स्कूल से इनाम जीतकर घर लौटता है। अंदर जाते ही उसने देखा कि घर के बाकी सभी लोग लिविंग रूम में बैठे चाय पी रहे थे। अभय को देखकर नीलम जी ने एक कप चाय उसकी ओर बढ़ा दी और कहा, क्या बात है, बहुत खुश नज़र आ रहे हो बेटा। अभय चाय का कप लेकर सोफे पर आराम से बैठ गया, फिर बोला, गेस what, आज मैं किससे मिला? किससे? अंशु और निशी ने एक साथ पूछा। नीलम जी और विशाल जी भी बहुत गौर से उसकी ओर देख रहे थे। अभय ने खुश होकर बताया, साहिल से, साहिल मल्होत्रा। कौन साहिल मल्होत्रा? विशाल जी ने पूछा। अरे पापा, आपको याद है मेरे स्कूल में एक लड़का पढ़ता था, मेरा सबसे अच्छा दोस्त, वही जो हमेशा मेरे साथ रहता था, जिसका ड्रेसिंग सेंस आपको बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वो हरी गुलाबी पैंट वाला। अभय ने कहा। विशाल जी सोचने लगे और बोले, कहीं वो अपने पड़ोस वाले मल्होत्रा का बेटा तो नहीं? जी पापा, वही। अभय ने हँसते हुए जवाब दिया। नीलम जी ने भी याद करते हुए कहा, अरे हाँ, वही ना जो उसके घर कम और हमारे घर ज़्यादा रहा करता था। उसका एक वक्त का और कभी-कभी तो दोनों वक्त का खाना हमारे यहाँ ही होता था। मुझसे वो हमेशा कहता था, आंटी जी आपके हाथ के खाने में अलग ही स्वाद आता है। निशी ने थोड़ा मायूसी के साथ कहा, लो ये तो कोई और है। मैं तो सोच रही थी कि भैया वो famous celebrity dress designer Sahil Malhotra की बात कर रहे हैं। जी मैडम, उसी की बात कर रहा हूँ, famous dress designer the Sahil Malhotra, मेरे बचपन का दोस्त है, अभी उसी से मिलकर आ रहा हूँ। अभय ने कहा। क्या वो बड़े बड़े फ़िल्म सितारों का डिज़ाइनर आपका दोस्त है? निशी लगभग चीखते हुए बोली, जी हाँ, वही साहिल मल्होत्रा, वो मेरा मेरा दोस्त है, और दोस्त क्या बल्कि यूँ कहो कि मेरा सबसे अच्छा दोस्त है। अभय ने कहा। अंशु बोला, भैया मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है, प्लीज़ थोड़ा डिटेल में बताइए ना। अभय ने साहिल से हुई उसकी मुलाकात के बारे में वो बताने लगा। उसकी बात सुनने के बाद सभी को बहुत ही आश्चर्य हुआ और खुशी भी। विशाल जी बोले, वो अजीब कपड़े पहनने वाला लड़का साहिल इतना बड़ा डिज़ाइनर बन गया, वाह, यकीन नहीं होता है, पर कितनी अच्छी बात है। वाह भैया, अब मैं सबसे बहुत प्राउडली कहूँगी कि साहिल मल्होत्रा मेरे भैया के बेस्ट फ्रेंड है। <laughs> निशी ने चहकते हुए कहा। अंशु बोला, सच में भैया, कितना बड़ा कोइंसिडेंस है ना, इतने बड़े डिजाइनर और अब आपके क्लाइंट भी आपके बचपन के दोस्त निकले। आपको तो कितनी खुशी हुई होगी ना उनसे मिलकर, और अब तो उनसे आपका मिलना होता ही रहेगा, आप उनके लिए काम जो करने वाले हो। ये सुनकर अभय थोड़ा परेशान हो गया। उसे देखकर नीलम जी ने कहा, क्या बात है चुन्नू, कोई परेशानी है क्या? अचानक तेरा चेहरा क्यों उतर गया? जी मम्मा, वो आप लोगों से एक जरूरी बात करनी थी, अभय ने जवाब दिया। हाँ तो बोलो ना, क्या हुआ? नीलम जी ने कहा। अभय ने थोड़ा हिचकिचाते हुए कहा, मम्मा, साहिल के लिए मुझे जो काम करना है उसके लिए मुझे शायद मुंबई जाना पड़ेगा। बस इतनी सी बात? तू तो ऐसे परेशान दिख रहा है जैसे पता नहीं क्या हो गया हो। मुंबई ही तो जाना है, चले जाना। वैसे कितने दिनों के लिए जाना है? नीलम जी ने अभय के सर पर हाथ फेरते हुए कहा, दिन नहीं मम्मा, महीने या फिर साल भर भी लग सकता है। अभय ने धीरे से कहा, क्या साल भर के लिए? नीलम जी ने चौंकते हुए कहा, ये क्या बोल रहे हो बेटा? विशाल जी ने पूछा। अचानक से उसके घर का माहौल बदल गया था। सभी बहुत ज्यादा टेंशन में लग रहे थे। निशी ने थोड़ा रुआंसी होकर पूछा, भैया क्या आप सच में मुंबई चले जाओगे? कैसी बात कर रही है निशी, मैं खुद भी नहीं जाना चाहता। अगर कोई और काम होता तो सच में मैंने अभी तक मना कर दिया होता, पर साहिल को कैसे मना करूं? इतने सालों के बाद वो मिला है, उसे अगर मना किया तो कहीं उसे बुरा ना लग जाए। अभय ने कहा। सभी चुप बैठे इस बारे में सोच रहे थे। तभी अंशु बोला, आई थिंक भैया आपको जरूर जाना चाहिए। नीलम जी अंशु को डांटते हुए बोली, ये क्या बोल रहे हो अंशु? चुन्नू हम लोगों को छोड़कर कैसे जाएगा और वहां अकेला कैसे रहेगा? अरे मम्मा, बस एक साल की ही तो बात है, भैया कौन सा हमें हमेशा के लिए छोड़कर जा रहे हैं। और फिर भैया बच्चे तो नहीं है कि अकेले ना रह पाए। मगर ये सोचिए मम्मा कि ये भैया के करियर के लिए कितना अच्छा होगा। और फिर साहिल भैया भैया के बचपन के दोस्त हैं, उन्हें इतने सालों के बाद मिले हैं, तो उनके काम के लिए भैया ना कैसे बोल पाएंगे। बल्कि ये तो हमारे लिए बहुत खुशी की बात होनी चाहिए कि भैया को इतना बड़ा मौका मिला है। वहां मुंबई में साहिल भैया होंगे भैया के साथ, तो I don't think कि भैया को किसी तरह की कोई प्रॉब्लम होगी। अंशु समझाते हुए बोला।
फिर भी मेरा मन नहीं मानता। मैंने आज तक अपने बच्चों को कभी अपने से दूर नहीं भेजा। तुम लोगों को पता नहीं है, पर तुम्हारे पापा तुम्हें हायर एजुकेशन के लिए अब्रॉड भेजना चाहते थे, पर मेरी जिद के कारण ही नहीं भेजा। मैं तुम तीनों को अपनी आंखों से दूर नहीं देखना चाहती। तुम मुझे स्वार्थी कह सकते हो, पर इतना कहने के बाद नीलम जी चुप हो गई और उनकी आंखों में से दो आंसू छलक आए। तीनों बच्चे अपनी मां को इस तरह देखकर हैरान थे। आज तक उन्होंने नीलम जी को हमेशा स्ट्रांग ही देखा था। अलबत्ता कई मौकों पर विशाल जी कमजोर पड़ जाते थे, मगर नीलम जी हमेशा मजबूती से हर हालातों का सामना करती आई थी। आज उन तीनों ने शायद पहली बार अपनी माँ का ये रूप देखा था। अभय कुछ कहना चाहता था, पर उससे पहले विशाल जी नीलम जी के कंधे पर हाथ रखते हुए बोले, अरे कोई भी तुम्हें स्वार्थी नहीं कह रहा है और ना ही कह सकता है, बल्कि तुमने तो आज तक इस परिवार के लिए ना जाने कितने त्याग किए होंगे। तुम्हें भला हम स्वार्थी कैसे कहें? तुम्हारा अपने बच्चों को खुद से दूर ना भेजने का फैसला तुम्हारा इनके लिए असीमित प्यार है, ना कि स्वार्थ। मगर एक बार अंशु की बात पर भी गौर करो। मुझे लगता है अंशु ठीक कह रहा है, हमें चुन्नू को जाने देना चाहिए। देखो, तुमने इन्हें पढ़ने बाहर भेजने से इनकार किया, तब मैं तुम्हारी बात मान गया था। हालांकि तब भी मैं चाहता था कि ये लोग बाहर जाते तो शायद इनका करियर कुछ और होता। खैर, वो बात तो खत्म हो गई, मगर अब मैं चाहता हूं कि तुम मेरी बात मानो। नीलम, बच्चे बड़े हो गए हैं, तुम कब तक इन्हें अपने पल्लू से बांध कर रख सकती हो? जानती हो, जब चिड़िया के बच्चे उड़ने के काबिल हो जाते हैं तो वो खुद उन्हें घोंसले से धक्का देती है, उन्हें मौका देती है उड़ने का। तुम भी इन्हें मौका दो उड़ने का, दुनिया देखने का, अपना नाम कमाने का। और फिर मुंबई कोई बहुत दूर तो नहीं है, बस दो घंटे की फ्लाइट है, वो भी दिन में चार बार। चुन्नू बीच में कभी भी हमसे मिलने आ सकता है या हम वहां जा सकते हैं। अगर आज हम इसे नहीं जाने देते हैं तो वो सच में हमारा स्वार्थ होगा।